खवर कानपूर नगर से हैं जिलादिकारी नेहा शर्मा एवं एडिशन सीपी आनव प्रकातिभारी ने कल टाटमिल एक्सिजेंट में घायल हुए लोगों की इस्थती जानने है तू हेलेट हॉस्पिटल में भरती घायल मरिजो की इस्थती के विशे में उपस्ति डॉक्टर जानकारी तो डॉक्टर ने बताया कि घायलों की स्थती समाने हैं उनका बहतर इलाज किया जा रहा है जिलाद खारी ने कहा कि किसी भी तरह से उनके इलाज में कोई कसर नहीं रहनी चाहिए उन्होंने प्रतापगड़ निवासी घाय जीतलाल एवं कानवु हरिवा निवास सौरब सिंग चौहान से उनका हाल जाना जिलादकारी ने कहा कि प्रशाशन की तरफ से हर संभव मदद की जाएगी उन्होंने कहा कि ड्राइवर को गिरफतार कर लिया गया है उसके खिलाब कर वाई की जा रही हैं लेकिन और्थोपेडिक सर्जिरी हैं काफी फीमर वगरा एक हैं जिनकी हेड इंजरी थी उसका सीटी स्कैन वगरा कराया गया तो वह सामान्य निकला है लेकिन टिशू इंजरी बताई गई है तो इस तरह से तीन लोग हैं जो ग्रिवियसली इंजर्ड हैं सामान्य रूप से इंजर्ड भी कुछ लोग थे जिनका फरस्टेड हुआ और फिर वो डिस्चार्ज करके घर बेजे गए तो ऐसे भी कुछ लोग थे वहां पर काफी वहानों को शतिग्रस्ट करते हुए यह आगे निकली थी और इसमें बेसिकली जो जाकर मूव्मेंट उसका रुका था वो एक डंपर से टकरा कर रुका था तो इस तरह से चतिग् प्राइवेट प्लेयर है जो यह पूराई बस संचालन कर रहा है उसके द्वारा भी इसमें हम लोगों ने उससे बात करके क्योंकि एक तुविधिक कारवाई अलग है लेकि आर्थिक रूप से भी जो साहता है शाशन की जो मंशा है उसके अनुरूप साहता मुहया कराना है तो जो डिसीजड है उनके लिए उनकी फैमिली के लिए पाइव लाक रूपी और जो इंजर्ड है उनकी फैमिली और उसके लिए बन लाक रूपी का कॉम्पंसेशन है वो हम लोग इंशोर कर रहे हैं कि आज में हमाई पास लिस्टिंग हो जाए और जितना जल्द से अपील उसको हम हैंड ओवर करेंगे बियू रिपोर्ट न्योज अब भारत